विश्वी हिंदू परिशत के अंतराश्ट्रिय कारेकारी अध्यक्ष परवीन टोगडिया के रहस्मिय धंग से लापता होने के बाद विश्वी हिंदू परिशत के कारेकरताओं ने मुसल्मानों के एक समुक कतित तौर पर पीटा उनके वहानों को तोड़ दिया टाइमस आफ इंडिया की रिपोर्ट्स के मताबिक ये घटना सोमवार शाम पालडी में हुई जब हिंदू संगटनों के कारेकरताओं ने विरोध में सडकों को जाम किया और मुसल्मानों को मारने की कोशिश की अलपसंख्यक अधिकार मंच ने इस घटना पर रोज जाहर किया है शहर के अधिवक्ता और समाजी कारेकरता शमशाद पठार ने जिला कलेक्टर को ग्यापन प्रस्तुत किया जिसमें कहा गया है कि निर्दोश मुसलिमों को वियाच्पी कारेकरताओं द्वारा पीटा गया ह और इस मामले में कानूनी कारवाई की मांग रखी है विहीप के अंतराश्ट्री है अध्यक्ष प्रविन टोगडिया जिनको जैट प्ले सुरक्षा मिली है वे 15 जनवरी को गयाब हो जाने के बाद वियाच्पी ने पालड़ी चौराहे पर सड़क जाम कारेकरम आयोजित कि दाड़ी वाले एक बुजर्ग मुस्लिम व्यक्ति को पीटा गया और वियाच्पी कारेकरताओं ने उनके दो पईया वहान को छतिग्रस कर दिया वियाच्पी कारेकरताओं ने मुसल्मानों के आटो रिक्षा के गलास को भी तोड़ दिया था पुलिस के हस्तचेप से ही इंसा का सहरा लिया और सामप्रदाइक साने की कोशिश की शमशाद ने वियाच्पी कारेकरताओं के ततकाल गिरफतारी की मांग की और इस दोरान हुए नुकसान के लिए राज्य सरकार द्वारा मुआफ़ा दिये जाने की मांग रखी है Bureau Report, Palpal News